दोस्तों, भोले भंडारी, आज दिनांक सत्रह मार्च 2021 सुबह मैं अपने ऑफिस में अपनी ड्यूटी पर कोई तीन बजकर इक्कीस मिनट पर आ गया हूँ। आज का हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। ईश्वर मेरे सामने खड़ा है। उस वीडियो के लिए मैं अपने को थोड़ा चार्जिंग कर रहा हूँ इस गाने की धुन पर जो अमर गाना है। अब अपना अपना वीडियो बनाते हैं, इसको दोबारा बाद में सुन लेंगे। दोस्तों, हमारे जीवन में संगीत का एक विशेष स्थान है। वैसे तो हर चीज़ का अपने जीवन में स्थान है। मधुर संगीत हमें एक ऐसी दुनिया में ले जाता है जो अवर्णनीय है, जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता, जो निर्वचनीय है।
बहुत से लोग अपना टेंशन, अपना डिप्रेशन मधुर संगीत सुन सुन कर ही करते हैं। ये उस ईश्वर की दी हुई एक अनुपम भेंट है। और भारत में तो जहाँ ज़िंदगी इतनी भयानक दकियानुसी विचारधाराओं में बंधी हुई है, वहाँ तो बहुत से लोग इन प्रेम गीतों को सुन करके, गा करके ऐसा ही महसूस करते हैं जैसे कि उनका प्रेमी प्रेमिका सामने खड़ा हो, चाहे उनको व्यक्तिगत जीवन में ऐसा हुआ हो या नहीं हुआ हो। इससे उनको बड़ा फ़ायदा भी होता है, क्योंकि कुछ समय के लिए वो एक हिप्नोटिक स्टेट में पहुँच जाते हैं। अब अपना वीडियो शुरू करते हैं। आज का विषय देखो भाई, हमको जो जिस रूप में दिया जाता है उसी रूप में हम उसको बोलते हैं। ये देववाणी है, हम बताते रहते हैं ये क्या है। ये ईश्वर मेरे सामने खड़ा है, ये सचमुच में खड़ा है, ये बैठा रहता भी है और ये हमारा सब कुछ है। कभी कभी हमारे इसके बीच में झगड़ा भी हो जाता है, कभी कभी मैं इसको धमकी भी दे देता हूँ कि मैं तुम्हें जान से मार दूँगा। अब भाई ये तो है। आज का विषय सुनिए। ये टिकट, ये टिकैत जी, ये चुडूनी साहब, ये मोदी साहब भागवत एंड कंपनी, ये चंद्रशेखर, ये वामन मेश्राम, ये विजय मानकर, ये सब मेरे हेल्पर्स हैं। और मेरे और मेरे रिमोट की जगह मैंने रिमाट ही लिख दिया था, देखो। और ये सब मेरे रिमोट कंट्रोल के अनुसार ही काम कर रहे हैं। देखो, किसी देवपुरुष ने, किसी सूक्ष्म शक्ति ने, कोई परम वाणी ने ये कहा है तो भाई कहा है, हम क्या करें। ये टिकैत जी, ये चिडुनी साहब, ये मोदी साहब भागवत एंड कंपनी, ये चंद्रशेखर, ये वामन मेश्राम, विजय मानकर इत्यादि सारे लोग और बहुत से हज़ारों लोग सब मेरे हेल्पर्स हैं और मेरे रिमोट कंट्रोल के अनुसार ही काम कर रहे हैं। और वह कहती है कि भाई रिमोट कंट्रोल यह है। अब आज देश किधर जाएगा, अब देश किधर जा रहा है।
किसान आंदोलन और सरकार का ये टकराव कितना बढ़ेगा, इसके बारे में हम आप सुनिए हमारे विचार, देववाणी के विचार। ये पहला एक ट्रायंगल देखिए, इनको देखने से आपको पता चल जाएगी कि ये क्या कह रहे हैं, इसका क्या मतलब है। ऐसे उसमें डिटेल बोलने की ज़रूरत नहीं है। एक ट्रायंगल कोई भी बोला जाए तो घंटों लग जाएँगे, थोड़ा सा देख लीजिए। ट्रायंगल नंबर वन है, इसमें पहला हिस्सा है, ये भुजा है कांग्रेस, बीजेपी, आरएसएस और अपर ग्रुप्स के लोग, इनके सपोर्टर्स फंडर्स हैं। दूसरी है ये ये एसपी है, ये आरएलडी है, ये टिकट साहब चढ़ूनी साहब हैं, ये जो मिडिल ग्रुप ओबीसी के हमने बताया। तीसरा ये है, ये वामन मेश्राम, चंद्रशेखर, मायावती, ये पीएफआई और ये सभी लोअर ग्रुप के हैं जो हम इनमें बताते रहते हैं। यहाँ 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 ये सब अपने अपने अनुसार अपनी भलाई के लिए काम में लगे हुए हैं। दूसरा नंबर देखिए, ये दूसरा डिवाइन ट्रायंगल है। इसमें देखिए एक तरफ ही तीन प्रकार की प्लानिंग काम कर रही हैं। यह एक ए वन है गवर्नमेंट प्लानिंग, ये बी वन है पब्लिक प्लानिंग, ये सी वन है डिवाइन प्लानिंग। ये गवर्नमेंट भी प्लानिंग कर रही है कि भाई हम ऐसा ऐसा करेंगे। परमात्मा ने अपनी प्लानिंग कर रखी है कि भाई मैं तो देश में ऐसा करूँगा। और पब्लिक प्लानिंग पब्लिक ने कर रखी है। पब्लिक क्या है कि उसमें करोड़ों लोग हैं, वो अपने अपने अनुसार प्लान कर रहे हैं। बहुत से ग्रुप बन गए तो ग्रुप कर रहे हैं, फिर अकेला अकेला कर रहे हैं। मैं भी अपने खोखे में प्लानिंग कर कब से कर रहा हूँ कि मैं तो देश को ऐसा ऐसा बनाऊँगा। और देखो इनके सेंटर के बीच में ये एम एम लिखा हुआ है। तीसरी देखिए, ये तीसरा ट्रायंगल है, ये विज्ञान है। ये एक है फिजिक्स, दूसरे पर है ये मेटाफिजिक्स और तीसरे पर है ये श्री विद्या। इसमें भी बीच में एम है। इनको आप समझ सकते हैं कि ये क्यों लिखी गई हैं, इनका क्या अर्थ है। ऐसे चौथा ट्रायंगल देखिए, हम वीडियो को बड़ा नहीं बनाना चाहेंगे। ये ये बताती है कि भाई देखो समझ, यहाँ समझ है, शर्म है। दूसरी, दूसरा बताते हैं कि भाई इस पॉइंट पर कानून है, और तीसरा बताती है कि भाई डंडा है। मतलब कि ऐसे ऐसे दुनिया का काम चलता है, कहीं समझ से, कहीं शर्म से, कहीं कानून से, कहीं डंडे से।
दोस्तों, हमें अच्छा इन सब के बीच में ये एम एम है, मैंने लिखा है इसको मंगलम फैक्टर। ये मेरा ही समझ लो, कल मैं जो अपने भाषण में बोल रहा था कि यह काम आएगा, मंगलम फैक्टर कुछ नहीं, यही जो देववाणी है, यही जो प्लानिंग है, उसी को मैंने आज मंगलम फैक्टर कह दिया है, यही है। अब भाई भारत किधर जाएगा, भारत का क्या होगा, कैसे कैसे क्या होगा, अब ये बताओ। दोस्तों, इन्हीं सभी को देखो तो मैंने अपने अनुसार और परमात्मा ने, मैं समझता हूँ कि मुझे इस तरह से ट्रेंड किया गया है कि मैं इस सब के बीच में हूँ। पहला ट्रायंगल, दूसरा ट्रायंगल, तीसरा, चौथा और बहुत से भी। चाहे मुझे कितना ही कष्ट हुआ हो, चाहे मुझे कितना ही लुटा पिटा हूँ, लेकिन मैंने जो मेरे को श्री विद्या दी उनके बीच में रखा है और उन सब का मैंने ध्यान रखा है। जैसे कि समझ, शर्म, कानून और डंडा, ये आपको तीनों चीज़ें ही काम, तीनों चारों चीज़ें ही काम में लेनी है। एक चीज़ से काम नहीं चलता। यदि आप हर जगह समझ समझ रखें कि भाई इसी से चल जाएगा तो नहीं चलेगा, कानूनी कानून से तो इससे नहीं चलेगा। कभी कभी आपको डंडा दिखाना पड़ता है। सामने वाला यदि बदमाशी कर रहा हो, लफंगापना कर रहा हो, भ्रष्टाचारी कर रहा हो, कानून को हाथ में ले रख, लेता हो, तो क्या आप कानूनन उससे जीत सकते नहीं जीत सकते? उस समय तो वो कुछ कर ही देगा, लठ मार देगा या गोली चला देगा। ईश्वर ने मुझे कैसे ऐसा ही दिया। आज मेरे एक प्रकरण हमारा याद आ रहा है। मैं आप, मैंने आपको बताता है कई बार कि मैं बैंक में पीओ प्रोबेशनरी ऑफिसर्स अपॉइंट हुआ तीन बैंकों में। मैंने एक बैंक को पसंद किया। प्रोबेशनरी ऑफिसर्स ये समझ लो कि लगभग डायरेक्ट मैनेजर ही होते हैं, कहीं मैनेजर, कहीं असिस्टेंट मैनेजर, कहीं हेल्पिंग ऑफिसर्स। मैं कोटा रामपुरा ब्रांच में पोस्टेड था। दो पाँच साल मुझे हुए होंगे। पोस्टिंग के बाद में मैं अपना, मैं ये प्रकरण आपको इसलिए सुना रहा हूँ कि परमात्मा ने मुझे बोला है कि सुना दो। मैं अपना काम कर रहा था, मेरा जो क्लार्क था उसको एक ड्राफ्ट बनाना था। कस्टमर आया कि भाई सर वो ड्राफ्ट दे दो। मैंने क्लार्क से कहा कि मैंने कि भाई वो उसका नाम लेकर के वो, वो ड्राफ्ट बना देना यार। तो उसने तो झट से क्या कहा मुझे, नहीं बनाता।
बता, ये उसका काम है और उसने कह दिया और पूरी ब्रांच में मेरा तो चेहरा फक रह गया और लोग हंसने लगे, कहने लगे कि देखो ये पाँच फुट दस इंच का हृष्ट पुष्ट आदमी, डायरेक्ट पीओ अफसर, और इसकी क्या जात बिगाड़ी है। अब भाई इसका मैं क्या करूं, इसका क्या इलाज है? भाई मैनेजर को कंप्लेंट करो, भाई आगे बढ़ाओ, तो सब जगह सब उपाय काम नहीं आते। मैंने कहा भाई बहुत जोर का हुआ, अब तो इस ब्रांच में यहाँ कैसे काम करेगा, इतने जलील पने से, इस बेशर्मी पने से तो मैं नहीं कर सकता। फिर मेरे पास जो दूसरा बैठा हुआ था, जिसके अंडर में वो लड़का काम भी नहीं करता था, उसने कहा कोई सर्कमस्टांसेस को भाप कर, अरे अरे यार डी बना देने। उसने उससे कहा कि मैं हाँ जी बनाता हूँ, बता मेरे। अच्छा, फिर उसके बाद में मैं सोच समझ कर उसके पास गया। मैंने कि मिस्टर सो एंड सो, तुमने ये मना क्यों किया? अरे कर दिया तो कर दिया, उसने कहा, कर दिया तो कर दिया। आपको मैं ये बता दूं कि आज से तो कोई बीस तीस साल पहले ज़्यादा ही हालत ख़राब थी। अवार्ड स्टाफ एसोसिएशन इतनी तगड़ी थी, न उसकी कोई रिपोर्ट लिख सकता न ट्रांसफ़र कर सकता, उनकी मन मर्जी। पाँच बजे चार बजे टाइम के बाद किताबों को फेंक फाँक कर चले जाएं, ये है, क्योंकि कुछ उसके तुम बिगाड़ तो सकते ही नहीं। अब भाई जैसी परिस्थितियाँ जैसी हैं, तुम किसी का कुछ कर भी नहीं सकते। मैंने कि भाई मंगल ये बात है। मैं उसके पास गया तो भाई तेने ये क्यों ऐसे मना क्यों किया? अरे कर दिया तो कर दिया। उस समय मैं बिल्कुल ही यंग था, हृष्ट पुष्ट, अस्सी किलो वजन का। मैंने तो एक झापट मारा उसके गाल पर और उसका मुंह टेढ़ा हो गया। उस थप्पड़ की पूरी आवाज़ पूरी ब्रांच में गूंजी और पूरी ब्रांच खड़ी हो गई कि क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ? अरे यार इस मंगल ने, ये इस सर ने ना इसके थप्पड़ मार दिया, इसको डीडी बनाने से इनकार कर दिया। मैंने कहा हाँ मार दिया। अब ये अपनी कंप्लेंट कर दे, अब ये अपना हेल्प ले ले कहीं से भी।
और मैं टेंशन फ्री हो गया, हल्ला मच गया। उसके बाद क्या हुआ था कि मंगल हो गया जो हो गया, मैं प्रसन्न था। जो सामने वाला बेकानूनी काम करेगा तो तुमको भी थोड़ा बहुत तो बेकानूनी करना ही पड़ेगा। उसके बाद क्या हुआ कि मैंने कि भाई अवार्ड स्टाफ क्लर्क एसोसिएशन तगड़ी होती है, कहीं मेरे पर टूट नहीं पड़े। मैं पास में ही मेरा किराए का मकान था कोटा में, कोटा रामपुरा में मैं रहता था। मैं घर गया और एक चक्कू ले आया, चाकू ले आया, पैंट की जेब में घुसा और फिर आकर बैठ गया। यहाँ कंप्लेंट करो, ऐसा हो गया। फिर हमारी ऑफिसर्स एसोसिएशन बीच में आई, वो बीच में आई और मामला रफा दफा हो गया। तो दोस्तों, आपके घर में कोई लुटेरा घुस जाए या आपके बहन बेटियों से इंतजार करे तो आप ये नहीं करेंगे कि मैं कानूनन उनके पास जाता हूँ, तुम छेड़खानी करते रहो या लूटते रहो। मेरा कहने का मतलब कोई कानून को अपने हाथ में नहीं लेना। आप चाहे धरना ही धरना करो, कानूनी है, लेकिन परमात्मा की लीला तो कुछ ऐसी है जहाँ समझ भी है, शर्म भी है, कानून भी है, डंडा भी है, कहाँ क्या यूज करना है आपको देखना है। इसलिए मैं कहता हूँ कि अब देश में ऐसा ऐसा होगा, ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। अब इस सारे प्रकरण का, आंदोलन का देश किस किस तरफ ले जाएगा वह सुनिए। नंबर एक, ये सरकार किसान टकराव अब खून खराबे वाला भयानक रूप लेगा। ये सरकार किसान टकराव अब खून खराबे वाला भयानक रूप लेगा। दूसरा नंबर, उसके बाद ही सबको होश आएगा। तीसरा नंबर, हुक्मरान हारेंगे, सबके होश ठिकाने आएंगे, सबके होश ठिकाने आएंगे। और क्या होगा? चौथा नंबर होगा, हुक्मरान भागेंगे, मरखिर जाएंगे और बीबी ग्रुप को होश आएगा। हुक्मरान भागेंगे। यहाँ ये ये हुक्मरान है ऊंचे ऊंचे वाले, अपर ग्रुप से भी ऊपर। फिर बीबी ग्रुप को होश आएगा कि हम क्या कर रहे हैं। पांचवा नंबर, फिर मंगलम फैक्टर आएगा।
जैसा मैंने कल की स्पीच में कह रहा था, फिर ये मंगलम फैक्टर फैक्टर आएगा, ग्रेट इंडिया फैक्टर फार्मूला आएगा, मास्टर डिवाइन मास्टर फार्मूला आएगा, फिर हिंसा रुकेगी, ग्रेट इंडिया फार्मूला लागू होगा, तब भारत महान बनेगा, वर्ल्ड पावर बनेगा। प्रोसेस तो यही होगी। वह इसलिए होगी, वह इसलिए होगी इसकी, इसका रिमोट कंट्रोल, ये रिमोट कंट्रोल यह है, यह रिमोट कंट्रोल एक हाई टेक्निक इंस्ट्रूमेंट है। इसमें इतने फैक्टर्स काम आते हैं कि आप सोच नहीं सकते। लोग क्या कर रहे हैं, लोग क्या कर रहे हैं? अरे भाई मोदी साहब भागवत एंड कंपनी, मैं बड़े बड़ों के लिए, अपनी बड़ी जातियों के लिए या उनके लिए काम करूं और इस सारे प्रकरण को, इस भारत की गाड़ी को ऐसे ले जाऊं। अरे ये भाई चिढोनी साहब, टिकैत साहब बड़े बड़े फार्मूरे फार्मर हैं, ये अपर ओबीसी के, किसी के पास सौ बीघा, किसी के दो सौ बीघा, किसी के इनके इतना है। भाई ये क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि हमारे तो तीन कानून वापस लो, हमें इस दौर हम चले, मतलब अपना अपना स्वार्थ निकालो और चलो। ये लोअर ओबीसी हैं, इसमें आर्टिजन्स हैं, इसमें लैंडलेस लेबर्स हैं, स्मॉल फार्मर्स, मार्जिनल फार्मर्स हैं, इसमें है लोहार, कुम्हार, सैनी, कुशवाहा इत्यादि। इस अपर ओबीसी में है जाट, गुजर, मीणा, यादव, पटेल। उसके बाद और भी ग्रुप है, इन्होंने ये कहा कि हम ऐसा करेंगे, इनका विचारों की कोई सुन ही नहीं रहा। उसके बाद में ये तीस परसेंट आता है, ये पच्चीस परसेंट है, ये ये लोअर से लोअर ग्रुप है, इसमें ज़्यादातर हिस्सा है अनटचेबल्स का। फिर जंगल में रहने वाले आदि आदिवासियों का, जिनकी कोई सुनता नहीं, जिनकी भयानक हालतें हैं, भाई उनके बारे में तो कोई बात नहीं कर रहा। ये अपनी बात कर रहे हैं, ये अपनी बात कर रहे हैं, कुछ चंद्रशेखर और वो अपनी बात कर रहे हैं। इसमें और भी बहुत से हिस्से हैं, चाहे बम्बई का वो फारस रोड हो, दिल्ली की जीबी रोड हो, और इलाहाबाद के वो कौन सा मार्केट है, पंडित जवाहरलाल नेहरू जहाँ पर पैदा हुए, जहाँ पर सैकड़ों वेश्याएँ बेचारी खड़ी हैं, उनका किसी को ध्यान नहीं कि कौन सी लड़की को कहाँ से चुरा कर लाया, झमेला देकर लाया, वो तड़प रही हैं जिनको बेच दिया गया।
और वो भगवान से रात दिन इंतजार ही करते रहते हैं कि भाई भगवान कोई भेजो। मुझे उनका भी ध्यान है, मुझे उस, इस वर्ग में नीचे नीचे आते हुए इन मछुआरों का भी ध्यान है, जिनको पता है घर वालों को कि इस लड़के को, इस माँ बाप बाप को भेज रहे हैं हम मछली पकड़ने के लिए, लेकिन पता नहीं वापस आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन भाई शाम का पेट भरने के लिए तो मछली तो लानी है। ये उनके लिए भी जंगलों में आदिवासी जो रहते हैं, भाई मुश्किल से खाने का इंतजाम हुआ है, भाई लकड़ी तो जंगल से बीन कर लाओ, उस जंगल में शेर चीते भगेरे भी हो सकते हैं, हो सकता है शिकार बन जाए, भाई बन जाए तो बन जाए, लेकिन लाना तो है। दस परसेंट दस परसेंट घुमक कर जातियाँ देश में कितनी भयानक हालत में रहती हैं, किसी को कोई की चिंता नहीं है। और ये सारा झमेला इसी बात को बताता है। और मैं बताता रहता हूँ कि देश के शासक कैसे भयानक मौत मर गए, और अभी यदि नहीं चेते तो ये शासक भी मरेंगे। कोई भी शासक जो आएगा वो मरेगा। मैं बताता रहता हूँ कि वे इसलिए मर गए क्योंकि इनकी तरफ तो कोई ध्यान ही नहीं देता। ये पहले भी साथ साथ थे भाई। 370 में कुछ भी करो, कुछ भी लूटपाट करो, यूएपी में कर लो भाई, हमारा क्या है, ईवीएम में भी हमारा क्या है। इन मेरे बड़े सर्स को टिके तो चढ़ूनी साहब अभी भी यही कहते हैं कि तीन कानून और एमएसपी। अरे भाई ईवीएम का कौन करेगा हल? जो चौवालीस जवान जिस जिनकी आत्मा अभी अभी अंतरिक्ष में चिल्ला रही हैं, जो कभी मटेरियलाइज हो जाती हैं, कभी शून्य में विचरण करती हैं, उनका हिसाब कौन देगा? भाई कोई भी नहीं दे। हमको तो हमारा चीज़ लाओ, हमारा चीज़ लाओ, उसको लूट कमाल है। मंगलम बीच में खड़ा है, मैं मंगल भगवान ने मुझे बताया है और मैंने सबका ही ध्यान रखा है। और अब मैं कह सकता हूँ कि ऐसा ही होगा। इसलिए मैं कह सकता हूँ, मुझे बताया गया है, इसलिए देववाणी बोल रही है कि सरकार सरकार किसान टकराव अब खून खराबे वाले भयानक रूप लेगा, क्योंकि इसके इसके बिना इनकी, इनको अक्ल आ ही नहीं सकती। एसपी, आरएलडी, चिडूनी साहब बड़े बड़े और ये बड़े बड़े ये तो हैं ही, हमारा मौज है, मरो तो मरो दुनिया। ये वो डिवाइन प्लानिंग भी तो है, गवर्नमेंट की अपनी प्लानिंग, पब्लिक की अपनी प्लानिंग, डिवाइन प्लानिंग, इन सबको लेकर के ये मंगलम प्लान प्लानिंग है। बुरा नहीं माना, आज मैं मेरा नाम निकल रहा है तो निकल रहा है। ये एक्सपेरिमेंट है, क्या दिक्कत है? मेरी जगह कोई भी हो सकता है।
और आप कह दो, कहते हो ये दुनिया इतनी बदमाश है, वो ये कहेगी कि तुम्हारी बहन बेटियों के साथ में जाति कर ले, लेकिन भाई कहेंगे कि हम तो तुम्हारे जीजे लगते हैं कि देखो हम जीजे जो करते हैं जो हम कर रहे हैं, ऐसा ही आज के हुक्मरान कर रहे हैं कि अरे हम तो हुक्मरान हैं, हमारे विरुद्ध ऐसा कैसे बोल सकते हो। लेकिन देखना ये लोग भागेंगे, मरेंगे, और इनके सपोर्टर्स फंडर्स के लिए भी भयानक हालत पैदा होगी। इसलिए कि हुक्मरान उसके बाद ही सबको होश आएगा, हुक्मरान हारेंगे, सबके होश ठिकाने आएंगे, हुक्मरान भागेंगे, मर खिर जाएंगे, फिर बीबी ग्रुप को होश आएगा कि भाई ऐसा ऐसा कर लो, फिर मंगलम फैक्टर आएगा, फिर हिंसा रुकेगी, ग्रेट इंडिया फार्मूला लागू होगा, तब जाकर कोई भारत महान बनेगा। और ये सब इसमें कितना टाइम लगेगा? इतना टाइम लगेगा जितना आप लगाना चाहते हो। जिसको देखो चिल्ला रहा है, अरे ग्रेट सायरन कब आ रहा है, ग्रेट सायरन कब आ रहा है। वो तुम्हारा नौकर लगा है, वो भगवान नौकर लगा है, भगवान किसी का नौकर नहीं है, वह उसी की सबसे पहले हेल्प करता है जो अपनी खुद हेल्प कर सकता है। अब भारत में ऐसा ऐसा ही होता जाएगा। उस परमात्मा ने बोला है, उस देववाणी ने बोला है, मैं तो एक छोटा सा प्यादा हूँ, मेरे जैसे तो लोग अपने घरों में, अपने खोखों में, अपने जगह जगह अपने मंडल बनाकर करोड़ों आत्माएं वाइब्रेट कर रही हैं, उनमें से एक मैं भी हूँ। अब भारत में बहुत भयानक होने के बाद में अति अच्छा भी होगी, अच्छा भी होगा। क्यों भयानक? इसलिए कि भयानक के लिए हम लायक, हम लायक हैं। और मेरे, मैंने कुछ परमात्मा के दया से, आप लोगों की मेहरबानी से ऐसे प्रयोग किए हैं, मैं कह सकता हूँ कि ईश्वर मेरे सामने खड़ा है, और मैं कह सकता हूँ कि भगवान या तो मेरा काम करना, वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। चाहे उस जान, चाहे उस द्वंद्व युद्ध में मेरी जान क्यों नहीं चली जाए, लेकिन होगा तो ऐसा ही। ये सारी प्लानिंग कोई कहता मेरी है, कोई कहता मेरी है, कोई कहता मेरी है, ईश्वर की प्लानिंग है और हम सब की प्लानिंग है, उसके अनुसार ये सारे काम हो गए। अब आपकी इच्छा है तो फिर थोड़ा सा सुनिए। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।